एक पती ने चरित्र संदेह के सक में अपनी पत्नी की गर्दन कुलहाडी से काट कर उसकी हत्या कर दी साहागंजथाना अंतरगत आने वाले ग्राम संखेडी में चरित्र संदेह के चलते पती ने पत्नी की कुलहाडी से हत्या कर दी साहगज थाना अंतरगत आने वाले ग्राम संखेडी में रमेश परते ने पत्नी रामबती उम्र 45 वर्स की धारदार हतियार से धर से गरदन अलग कर दी और मौके से फरार हो गया साहगज पुलिस को मिली सूचना पर पुलिस ने मर्ग कायम कर पीम करा कर सब परिजनों को सौब दिया है साहगज पुलिस की ततपरता से आरोपी को गोहर गंज थाना छेतर से गिरफतार कर लिया है थोड़ी हो दिर भीट गया और उसके बाद यह हस्ता हुआ था बाद में मेरे को पता लगा कि एसा तुम्हारी मम्मी को हो गया तो सर में भागते भागते आया फिर घर पे देखा तो यह गरदन कटी हुई थी तिसने कटी गरदन सर पापाजी क्या नाम इनका रमेश आपक संखेडी गाउं में एक महिला की हत्या हो गई है पूस्ताश में पता लगा कि पारिवारी विबाद की कारण पहले भी इन लोगों में जगड़ा होता रहता था और इनकी इसकी जो हत्या है इसके पती नहीं की थी पती का नाम रमेश परते है उम्र पचास वर्ष इसको गो आथं हॉस्पिटल समांतिराह जीवा में अगेंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की इसो विधा उपलब्त है हमारे यहां मिल रहा है आयूवान भारत निराम एयोजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां लेजर कैंसल, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओप्रेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्थ है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर